वेलकम, नमस्ते everyone. Thank you thank you so much for invitation. तो चलिए हम लोग बात करते हैं। हमें एक्चुअली यही डिस्कशन करना था। महोदय जी ने पूछा मुझसे कि धर्म आपके वाक्य में आप बताइए कि धर्म क्या है। जब उन्होंने इंटरव्यू हमारे लिए निस्टिल ये तो चल ही रहा है। चलिए बाकी बातें और करते रहेंगे, तो पहले काम की बातें कर लेते हैं। सो वंस अगेन आप सब बहुत अच्छे होंगे, आ, मुझे उम्मीद है, और ऐसे ही खुश रहिएगा, अच्छे रहिएगा, मुस्कुराते रहिए तो अच्छा लगता है। परेशानियाँ तो सबके साथ होती है, बस एक ज़िंदगी में खुश रहना भी एक बहुत बड़ा सौभाग्य मिलता है जो सबके साथ नहीं होता है। हर दुख में भी अगर आप मुस्कुराओगे तो ज़िंदगी भी एक दिन आपको मुस्कुराना सिखा देगी, मेरा ऐसा मानना है। तो चलिए अवधेश जी, मैं बात करती हूँ धर्म के बारे में। अगर आपका ये कहना है तो अगर मैं धर्म की बात करूँ तो लोग धर्म को सिर्फ बोलते हैं कि धर्म क्या है, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई हम सब हैं भाई भाई। लेकिन क्या हम फॉलो करते हैं कभी कि धर्म हम सब हैं भाई भाई? हम कभी नहीं फॉलो करते हैं। मेरे विषय में अगर आप धर्म की बात करते हैं, मैं एक समाज सेविका हूँ और समाज सेविका के लिए एक धर्म मानवता से बड़ी कुछ नहीं होती है। मैं हम कभी एक किसी को रोटी देते हैं तो मैं ये नहीं पूछती हूँ कि तुम किस जाति से बिलोंग करते हो, समझ रही चीज़ों को। और ये मैं बहुत ही दिल से आपको बोल रही हूँ कि हमारे देश में जो मानवता होनी चाहिए अभी भी नहीं है। मैं किसी जाति पाति को लेकर नहीं बोल रही हूँ। धर्म का मतलब मेरे हिसाब से मानवता होनी चाहिए। अगर किसी को एक रोटी की ज़रूरत है तो हम उसकी मदद करें, उसकी चीज़ों को समझें, उसको समझे जो उसको चाहिए। हम कुछ भी बोल के निकल जाते हैं, कभी नहीं समझते हम उनके बारे में। और अगर धर्म की बात करते हो तो किस धर्म की आप बात करते हो अगर हमारे अंदर मानवता ही नहीं है तो। तो मानवता होना एक बहुत बड़ी चीज़ होती है और उसी धर्म पर हम बिलोंग करते हैं। और वही है, भगवान जब बना कर भेजते हैं वो कभी नहीं पूछते हैं कि तुम्हें मैं हिंदू बना रहा हूँ, तुम्हें मैं क्रिश्चियन बना रहा हूँ, तुम्हें मैं मुस्लिम बना रहा हूँ, तुम्हें मैं सिख बना रहा हूँ या क्या बना रहा हूँ। वो बस हमें दो हाथ दो पैर, आँख देखने के लिए, कान सुनने के लिए और हाथ काम करने के लिए, पैर चलने के लिए बनाते हैं और एक रक्त रहता है हमारे साथ। फिर हम क्यों ऐसा धर्म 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 के पीछे लड़ाई करते हैं और वो चीज़ नहीं सोचते जो हमें सोचना चाहिए, वो चीज़ नहीं करते जो करना चाहिए और हम बेवजह उलझ के रह जाते हैं। आखिर क्यों?
सो, यहाँ पे ये बहुत बड़ी सोचने वाली बात है कि मेरे हिसाब से धर्म हमारी मानवता होनी चाहिए जो हम आपको दे रहे हैं। कल आप एक छोटी सी चीज़ सोचिए, कल आप बीमार पड़ते हो, कहीं रहते हो, आपको बहुत ज़रूरी है, आपको रक्त की ज़रूरत है। क्या आप पूछते हो कभी कि तू किस धर्म से है जिसकी रक्त मुझे लेना है? हम कभी नहीं पूछते। हम क्या पूछते हैं? ग्रुप पूछते हैं। मैच कर रहा है क्या हमारे ब्लड ग्रुप से तो मुझे दे दो, ज़िंदा रहना। उस समय आप ज़िंदगी और मौत से जूझते हैं तो आप ज़िंदगी को चुनते हैं। फिर हम एक धर्म के लिए क्यों लड़ते हैं? मनुष्य जीवन इतना परम्पार है, इतना सुंदर है, फिर हम उस मनुष्यता के साथ क्यों नहीं जीना पसंद करते हैं और धर्म के पीछे भागते हैं? सो मेरा यही कहना है कि धर्म एक बहुत पवित्र शब्द है, उसका बहुत सोच समझ कर इस्तेमाल कीजिए ना, क्योंकि धर्म हमारी मानवता को जोड़ता है। आपने शायद एक बहुत लोगों ने पढ़ते होंगे, मैं मैं भी कुछ कुछ ऐसी पढ़ती हूँ तो एक लाइन था जब अर्जुन श्री कृष्ण को बोलते हैं कि मनुष्य इतना अधर्मी क्यों है और वो इतना कुकर्म क्यों करता है हमेशा, क्यों? मतलब कभी-कभी मैं भी यही सोच में पड़ जाती हूँ। मैंने भी कई गलतियाँ की हैं, करती हूँ, इनफैक्ट मैं एक्सेप्ट करती हूँ, ऐसा नहीं है कोई भी बहुत सही नहीं है। मैं ये नहीं बोलती हूँ कि आप बहुत अच्छे हो या मैं बहुत अच्छी हूँ, नहीं हूँ, मैं भी गलत हूँ कहीं ना कहीं, लेकिन ऐसा भी नहीं हूँ कि जो चीज़ समझना चाहिए उसको मैं नहीं समझती। अगर हम ये चीज़ सोच लें कि जो बात बोल रहे हैं वो कहाँ पे लग रहा है तो गलती ही नहीं होगी। लेकिन हम बोलने के बाद सोचते हैं कि हमने क्या बोल दिया और वो बात का इफ़ेक्ट कहाँ होता है। तो वही कृष्ण बोलते हैं, अर्जुन बोलते हैं कृष्ण को कि मनुष्य ना चाहते हुए भी बुरे कर्म क्यों करता है। तो इसका क्या उत्तर है आपके पास? तो मेरे पास तो यही उत्तर है कि ना चाहते हुए बुरे कर्म इसलिए करता है कि उसे कुछ दिखता नहीं है। मतलब आँख रहते हुए भी वो अंधा है, क्योंकि उसे दुनिया नहीं दिखती, कर क्या रहे वो नहीं दिखता, सुन क्या रहे वो नहीं दिखता, बोल क्या रहे हैं वो नहीं समझता। तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो ना चाहते हुए भी हम गलत कर देते हैं।
इसका परिभाषा यही है कि धर्म, हम बस धर्म के पीछे लगे हैं। जाति पाति धर्म ये भेदभाव, उससे कभी ऊपर उठे ही नहीं कि हमारा एक मनुष्य का धर्म मिला है, इससे बड़ा धर्म और क्या हो सकता है। इतना ब्यूटीफुल लाइफ के सामने हम बस वो धर्म को लेकर चले जाते हैं और कभी ये नहीं सोचते कि एक मानवता इतनी बड़ी धर्म धर्म है। तो चीज़ें यही हैं अवधेश जी कि धर्म मानवता है हमारे हिसाब से, और हमें उस मानवता को पारंपरिक रूप से निभाना चाहिए, एक दूसरे को समझना चाहिए, एक दूसरे की मदद कीजिए। अगर किसी के पास एक रोटी के टुकड़े नहीं हैं खाने को और आपके पास एक रोटी के टुकड़े हैं तो आप आप उनके साथ आधा बांट कर खाइए, पूरे खुद खाने की कोशिश मत कीजिए। यह एक धर्म है। सामने वालों को समझने की कोशिश कीजिए, इतना भी मत लूटिए कि सारा संसार लूट जाए और आप अकेले राजा बन के बैठे हो। ये भी एक सही चीज़ें नहीं है मेरे हिसाब से। तो काम सब कुछ कीजिए, लेकिन इतना तो कीजिए कि सामने वाला को कभी रोना ना पड़े, नहीं तो उसकी आँसू और उसकी आह अगर लगी तो आप, मेरा ऐसा मानना है कि ज़िंदगी में जो खुशियाँ हैं ना, वो खुशियाँ कहीं ना कहीं तो लूट ही जाती है। कहते हैं हम चलते हैं बहुत दूर से, प्रभु ने तो मुझे भेजा है। आप धर्म की बात करते हो, हम तो यहाँ भूखे मरते हैं, हमें पूछने वाला कौन है? आज तू एक रोटी दे देगा, तू पानी दे दे, मैं तो जिंदा ही रह जाऊँगा, मुझे तो बस ज़िंदगी जीना है, इस संसार देखना है। तो समझिए खुशी उन चीज़ों से हुई है कि वो एक सड़क पे खड़ा बोलता है, तू आज पानी दे दे, मैं खुश हूँ, तू कोई भी धर्म से तू एक रोटी दे दे, मैं खुश हूँ, क्योंकि मुझे जिंदा रहना है, ये दुनिया देखना है। धर्म धर्म करके तो हम अपनों लोग ने लड़ते हैं जिनके पास सब कुछ है कि कौन से धर्म के हैं। तो यही है धर्म की परिभाषा। आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा और ये मैसेज तो शायद सबको जाना चाहिए, है ना। ऐसा मेरा मानना है कि सबसे बड़ी चीज़ है कि हम मानवता धर्म को निभाएं, एक दूसरे को समझें, मदद कीजिए। ये पैसे, ये दुनिया, ये सारा, सारी लग्जरी, सारी चीज़ें आपकी यहीं पे रहेगी, आप कुछ भी लेकर नहीं जाएंगे। ऊपर वाले ने तो हिसाब करके रखा है, वो थोड़ी किसी को बताते हैं कि तुम आना, तुम्हें इस लग्जरी मर्सिडीज़ में बैठा के मैं स्वर्ग ले जाऊंगा, नरक ले जाऊंगा। कभी नहीं, सब कुछ यहाँ है। दो शब्द अगर आप सोच कर समझ कर किसी को बोले, किसी को बात कर ले व्यवहार से, तो कितना खुश महसूस करते हैं। एक सिक्योरिटी को आप सैल्यूट दे दो, वो कितना खुश महसूस होगा। हर दिन आपको सैल्यूट करता है, आप उसको एक दिन सैल्यूट करके देखो, वो कितना खुश होगा कि मैडम ने, सर ने मुझे आज सैल्यूट किया।
समझ रहे हो आप चीज़ों को? तो बड़ा, छोटा, जाति, वादी कुछ नहीं है। हम एक मनुष्य हैं और मनुष्यता का धर्म निभाइए। अगर आपके पास ये नहीं है तो शायद शायद कुछ भी नहीं है, मेरा ऐसा मानना है। सो थैंक यू आपने मुझे टाइम दिया और मुझे मौका दिया और मुझे अपनी बातों को रखने के लिए और आपको भी क्लियर हो गया होगा कि धर्म क्या है। Thank you so much.